हेलो नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel review to review में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम because I love you Korean movie के बारे में बात करने वाले हैं। मैंने इस मूवी को देखकर ख़त्म कर दिया है और अब मैं इस मूवी का रिव्यू करने वाला हूं कि आपको इस मूवी में क्या क्या देखने को मिलेगा और क्या इस मूवी को आप अपनी फैमिली के साथ देख सकते हैं या फिर नहीं, ये सब जानेंगे इस वीडियो के अंदर। इसलिए वीडियो को पूरा देखें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश करना चाहूँगा, अगर अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको हमेशा देखने को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम इस मूवी के बेसिस के बारे में बात कर लेते हैं। इस मूवी को 2017 में रिलीज़ किया गया था। यह एक रोमांस कॉमेडी फैंटेसी भरपूर मूवी होने वाली है। इस मूवी को पूरी तरह से देखकर खत्म करने के लिए आपको लगभग एक घंटे पचास मिनट का समय देना पड़ेगा। एंड यह मूवी रिलीज़ हो चुकी है एम एक्स प्लेयर पर हिंदी भाषा में। जिन्होंने नहीं देखी वो अभी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं कि इस मूवी में आपको क्या क्या देखने को मिलेगा। तो इसमें कहानी फोकस करते हैं ली हुआंग के कैरेक्टर पर, जो अपनी गर्लफ्रेंड को प्रपोज करने के लिए जाता है, लेकिन रास्ते में अचानक से उसका एक्सीडेंट हो जाता है और वो कोमा में चला जाता है। बट कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब उसकी आंखें खुलती है तो वो किसी और की बॉडी में होता है। आगे की स्टोरी में क्या कुछ होता है ये सब आप इस मूवी में देख सकते हैं। दोस्तों सच बता रहा हूँ, इस मूवी को देखकर मज़ा आ गया। मूवी की जो स्टोरी है और उसे जिस तरह से प्रेजेंट किया गया वो कमाल का है। बट मूवी की स्टोरी एकदम सिंपल सी है जिसे हम पहले भी कई बार देख चुके हैं। मूवी में आपको जो कॉमेडी देखने को मिलती है उसे देखकर आपको मज़ा आ जाएगा, जो आपको हंसने पर भी मजबूर कर देगी। मूवी देखने का एक रीज़न ये भी है कि मूवी में आपको माई डीमन के ड्रामा की हीरोइन किम यू जंग भी देखने को मिल जाती है, जिसे देखकर आपको उससे प्यार हो जाएगा क्योंकि वो इतनी क्यूट जो दिखती इस मूवी में। ये एक फन टू वॉच मूवी है जिसे आप बिना किसी उम्मीद के एक बार देख सकते हैं। ये मूवी आपको भरपूर मजा देती है। मूवी आपको बिल्कुल भी बोर नहीं करेगी। बट मूवी में ये कहीं भी नहीं दिखाया गया है कि जब ली वांग की आत्मा किसी दूसरे के अंदर जाती है तो उस इंसान की आत्मा कहाँ जाती है। ये मूवी खासकर उन ऑडियंस को ज़रूर पसंद आएगी जिन्हें रोमांस कॉमेडी से भरपूर मूवी देखना पसंद है। मूवी में जो करेक्टर हैं और उनकी जो परफॉर्मेंस है वो कमाल की है। खासकर किम यू जंग का करेक्टर आपको ज़रूर पसंद आएगा। मूवी का screen play, camera angle, cinematography कमाल का है। मूवी की हिंदी डबिंग एकदम मस्त है। इस मूवी को आप अपनी फैमिली के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, बस कुछ किसी सीन को छोड़कर। अगर मैं आपके लिए इस मूवी को फाइंड आउट करूं तो अगर आपके पास देखने के लिए कुछ भी नहीं है तो आप इस मूवी को एक बार देख सकते हैं। ये मूवी आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर आपने ये मूवी देख ली है तो आपको ये मूवी कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स जरूर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें ताकि इसी तरह की वीडियो आपको हमेशा देखने को मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो में।